दोस्तों एडवेंचर में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी के फोन की battery बहुत जल्दी जल्दी खत्म होता है, मोबाइल internet डेटा बहुत जल्दी जल्दी खत्म होता है ना, तो इसके पीछे का कारण है मोबाइल के अंदर गूगल Chrome Browser. ये जो गूगल Chrome Browser आप जो देख रहे हो ना, इस गूगल Chrome Browser के अंदर ऐसी ऐसी खतरनाक न्यू खुफिया राज, न्यू खुफिया फीचर और सेटिंग छुपे होते हैं, जिसके कारण से आपकी फोन की battery बहुत जल्दी जल्दी सफाचट कर देता है, battery खत्म हो जाता है, डेटा खत्म हो जाता है। और आप इसे चाहोगे डिलीट करना तो आप इसे डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन आपको डिलीट करने की जरूरत नहीं है। इस गूगल Chrome Browser के अंदर ऐसे ऐसे सेटिंग बताऊंगा, ऐसे ऐसे फीचर बताऊंगा, अगर आप ये सेटिंग आप बंद कर देते हो ना तो आप अपने फोन की battery जो ना तीन से चार दिन तक आप बड़ी आसानी से चला सकते हो एक बार फुल करने के बाद, जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो आज आज का वीडियो काफी कमाल का है, तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट, मेरा नाम sitare और आप देख रहे हो hoga toga YouTube चैनल। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल पिल को ऑल पे सेट कर देना, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट के अंदर आपको नाइस वीडियो लिखना होगा। तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद दोस्तों इस गूगल Chrome Browser की सबसे पहला खतरनाक खुफिया सेटिंग के बारे में बताऊंगा। तो गूगल Chrome Browser को ओपन करेंगे और आपको थ्री डॉट पे जाना पड़ेगा और नीचे देखेंगे आपको सेटिंग मिल जाएगा। तो सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना, नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी नाम करके सेटिंग मिल जाएगा। इस सेटिंग पे क्लिक करेंगे ना, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज आपको दिखने को मिल जाएगा, सेफ्टी ब्राउजिंग आपको नजर आता होगा। सेफ्टी ब्राउजर पे आप क्लिक करते हो ना तो यहाँ पे काफी सारा सेटिंग मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है ना ब्राउजर पर स्टैंडर्ड यहाँ पे सिलेक्ट है, लेकिन आपको ये गलती नहीं करना, फीचर आ चुका गूगल Chrome Browser के अंदर, इनहेंस पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे आप इनहेंस पे क्लिक करोगे ना तो इससे दो दो फायदा होगा। एक तो आप अपने फोन की battery जो है ना काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हो, यानी कि थर्टी से चालीस परसेंट आप अपने फोन की battery लाइफ को इंक्रीज कर सकते हो, डबल कर सकते हो। दूसरा ये होगा कि आप अपने फोन की internet डेटा जो है ना काफी ज्यादा सेव कर पाओगे, वो भी फिफ्टी परसेंट डेटा को सेव कर सकते हो। जी हाँ, तो दो दो फायदा होने वाला जो आप यहाँ पे नया नया फीचर आ चुका है गूगल Chrome Browser के अंदर, जो यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। तो ये था पहला फीचर। बात करेंगे यहाँ पे दूसरा सेटिंग और फीचर के बारे में बता देता हूं। तो दूसरा फीचर आपको यहीं पे मिल जाएगा, जैसे कि ऑलवेज यूज सिक्योर यहाँ पे नजर आता होगा, तो इसको आपको तो इसे आप ऑन कर देना होगा। तो जैसे आप इसे ऑन करने से यह फायदा होगा कि गूगल Chrome Browser के अंदर आप काफी सारे वेबसाइट के अंदर जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे वेबसाइट होते हैं जो फिशिंग है, हार्मफुल होता है, डेंजर होता है, जो आपका डेटा चोरी कर सकते हैं, हैक कर सकता है। लेकिन इसे ऑन करने के बाद जो सिक्योर वेबसाइट होगा ना उसी ओपन करेगा, जिससे कि आपके फोन की battery जो है ना जल्दी खाएगा नहीं, क्योंकि आप फ्रॉड वेबसाइट के अंदर जाएंगे ना तो तरह तरह के ऐड आएगा, बहुत सारा एडवर्टाइजिंग आएगा, जो आपका डेटा भी खत्म होगा और आपकी battery भी खत्म होगा। तो ये गलती नहीं करना और ये सेटिंग को ऑन करना।
काफी जरूरी है, जो मैंने आपको बता दिया। तीसरा फीचर और सेटिंग मैं आपको बता देता हूं। तो आपको नीचे जाएंगे ना, नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं डू नॉट ट्रैक. जी हाँ, इस पे क्लिक करेंगे ना तो ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होगा। तो इसे आपको ऑन करना होगा। ऑन करने से ये फायदा होगा कि आप गूगल के बोल रहे हो कि भाई मैं कुछ भी सर्च करूं, कुछ भी विजिट करूं वेबसाइट के अंदर तो मुझे ट्रैक ना करे। तो इससे ये फायदा होता है जो आप इसे कर सकते हो, अपना प्राइवेसी बचा सकते हो। जी हाँ, तो काफी कमाल का सेटिंग आप इसका यूज कर सकते हो। तो ये था तीसरा नंबर का सेटिंग मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं यहाँ पे चार नंबर का सेटिंग के बारे में, फीचर के बारे में जो गूगल Chrome Browser के अंदर छुपा हुआ है। तो आप ये सेटिंग जानने के लिए आपको सिंपल आपको बैक करना। बैक करने के बाद दोस्तों नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको सेफ्टी चेक इन आपको नजर आता होगा। सेफ्टी चेक इन पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको जो चेक नाउ देख रहे हैं ना, इस पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे चेक नाउ पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे टिक आपको लग जाएगा। तो जैसे टिक लग गया है ना तो इसका मतलब कि आपका ब्राउजर जो है ना बिल्कुल ठीक है। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आ गया नहीं कि क्रॉस का आपको निशान आ गया ना, तो इसका मतलब कि आपके ब्राउजर में आपको प्रॉब्लम है। यदि आप उसे ठीक नहीं करोगे ना तो आप अपनी फोन की battery जो है ना बहुत जल्दी जल्दी खाएगा, ये Chrome Browser internet डेटा जल्दी जल्दी खाएगा। तो आपको इसे फिक्स करना होगा। अगर आप ये तीनों का तीनों यहाँ पे टिक कर देते ना, यस का चिन्ह आ जाता ना, तो इसका मतलब कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। आप अपनी फोन की battery को जो है ना काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हो, डेटा को आप सेव कर सकते हो। तो इसे चेक करना काफी जरूरी है, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे पांच नंबर का सेटिंग के बारे में। जी हाँ, पांच नंबर का फीचर बता देता हूं जो गूगल Chrome Browser के अंदर छुपा हुआ है। आप ये सेटिंग कर लेते हो ना तो मैं गारंटी के साथ कर रहा हूं कि आप अपने फोन की battery को एक बार फुल चार्ज करने के बाद दो से तीन से चार दिन तक आप बड़ी आसानी से चला सकते हो, ये गारंटी के साथ कर रहा हूं। तो ये सेटिंग आपको कहां पे मिलेगा, नीचे जाएंगे ना तो यहां पे मिलेगा थीम्स। जी हाँ, थीम्स नाम करके एक फीचर मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि आप लोग गलती ये कर देते हैं कि आप ये सेटिंग नहीं करते हो ना तो आप पूरे दिन भर में कम से कम जो ना पांच छह बार जो ना मोबाइल को चार्ज करोगे फिर भी मोबाइल का battery जो ना जल्दी जल्दी खत्म होगा। लेकिन आपको क्या गलती कर देते हैं, यहाँ पे सिस्टम यहाँ पे डिफॉल्ट होता है, तो डिफॉल्ट भी आपको रखना नहीं है, यहाँ पे आपको डार्क में रखना है। जैसे कि देख रहे हैं डार्क पे क्लिक कर दोगे ना तो ये क्या होगा कि आपके फोन के अंदर जितनी भी आपको जो होगा ना सेटिंग वगैरह जो भी चीज होगा ना बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा। और ब्लैक चीज जो है ना आपकी फोन की battery जो है ना जल्दी कंज्यूम नहीं करता। जी, जिससे भी आप इंजीनियर से पूछोगे, बड़ा बड़ा मोबाइल एक्सपर्ट से पूछोगे ना, उससे पूछोगे कि भाई मैं battery को सेव करना चाहता हूं तो क्या करना चाहिए, तो डार्क मोड का सजेशन देगा। तो डार्क मोड यदि आप ऑन कर लेते हो ना तो आप अपनी फोन की battery लाइफ को काफी ज्यादा इंक्रीज कर पाओगे, जो आपको करना काफी जरूरी है। जी हाँ, तो ये सभी सेटिंग करना काफी जरूरी है जो आपके गूगल Chrome Browser के अंदर छुपा हुआ था, मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको लास्ट वाला एक और मैं आपको सेटिंग बता देता हूं जो बिल्कुल खतरनाक सेटिंग है और इस सेटिंग को भी करना काफी जरूरी है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करोगे ना, करना इस सेटिंग को बंद करना।
बंद करने से ही होगा कि आप कोई भी वेबसाइट के अंदर जाते हो, कुछ भी आप सर्च करते हो ना, तो वेबसाइट के अंदर जो ना बार बार आपको नोटिफिकेशन आता है। जी हाँ, जैसे कि आप देख रहे हैं ना नोटिफिकेशन आता है, और कोई को ऐसा नोटिफिकेशन होता है उसके अंदर वीडियो चलता है, वीडियो ऐड चलता है और ये बैकग्राउंड में रन होगा ना ऐड, तो आपका सोच के देखना कि कितना ज़्यादा battery खाएगा, कितना ज़्यादा battery को सपाचट कर देगा, कंज्यूम करेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस बात का ध्यान देना कि आपको ये सेटिंग को बंद करना है। तो जैसे बंद करेंगे ना तो किसी का भी आपका नोटिफिकेशन आएगा, कोई भी वेबसाइट का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो इससे ये फायदा होता है जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूं। तो यही था कुछ ऐसे हिडन फीचर और सेटिंग जो गूगल Chrome Browser के अंदर छुपा हुआ था, जिसके कारण से आपकी Phone ki battery जल्दी जल्दी खत्म होता था, सपाचट करता था। तो मैंने आपको बता दिया आपको ये सेटिंग करना काफी जरूरी है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग, बहुत ही कमाल के होगा। अगर आपको वीडियो वीडियो को लाइक कर देना, चलो सब्सक्राइब करके बेल ऑल प्रेस कर देना। दोस्तों फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में अपने क्या लेकर। Take care and good bye.